नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कब है बसंत पंचमी और कैसे करें हम माँ सरस्वती जी को प्रसन्न, कैसे करें उनका पूजन। तो चलिए जान लेते हैं। माघ शुक्ल की माघ शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि 26 जनवरी 2023 को मनाया जाएगा बसंत पंचमी। अब बसंत पंचमी को हमें क्या करना चाहिए? जितनी सुबह आप उठ सकते हैं, अगर सूर्योदय होने से पहले उठ सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है। सूर्योदय होने से पहले उठिए, स्नान कीजिए, पीले वस्त्र धारण कीजिए, परिवार में जितने सदस्य हैं सबको पीला पहनाइए। इसके बाद आप अपने घर में ही सरस्वती जी की पूजन कीजिए, उनको भी पीली चुन्नी उड़ाइए, माथे पर उनके पीले रंग का यानी हल्दी का तिलक देवी को कीजिए, फिर वो तिलक अपने घर के सभी सदस्यों पर लगाइए। और एक मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, उस मंत्र का 108 बार जप कीजिए। अगर 108 बार आप नहीं कर सकते हैं तो कम से कम 11 या 21 बार ज़रूर करें। तो मंत्र इस प्रकार है, ओम एम सरस्वती नमः। बहुत ही आसान मंत्र है, बहुत ही इजी मंत्र है, आराम से आप इसका जप कर सकते हैं। इस मंत्र का जप करने से उत्तम फल की प्राप्ति होती है, माँ सरस्वती प्रसन्न होती हैं। ऐसे में पूजा के समय क्या-क्या करना चाहिए? माँ सरस्वती की पूजा में पीली चीज़ों का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है, जैसे पीले वस्त्र, पीले फूल, पीली मिठाई, हल्दी और पीले रंग का इस्तेमाल ही करना है माँ को प्रसन्न करने के लिए। माता सरस्वती की पूजा के बाद हवन ज़रूर करें। कहते हैं बिना हवन के पूजा संपन्न नहीं मानी जाती। हवन करें, उनकी आरती करें। पूजन के अंत में प्रसाद वितरण, जितने लोग हैं सब में प्रसाद वितरण करें। इस दिन माँ सरस्वती को पीले रंग की मिठाइयों का, पीले रंग के फलों का भोग लगाना चाहिए। कहते हैं कि इस दिन पूजा करने से अगर आप विधि विधान से माँ सरस्वती जी की पूजा कर देते हैं, वो उन, हाँ, आपके परिवार पे, आपके बच्चों पे विद्या का दान, ज्ञान और सम्मान प्रदान करती हैं। तो माता सरस्वती जी को प्रसन्न कर लीजिए, बसंत पंचमी अच्छे से मनाइए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।